ओए गंदे गाने मत गाया कर हम तुझे चेतावनी देने आए हैं। ओ ठीक है जी जरा जल्दी दे दो ओडियन्स इंतजार कर रही है। यह अंदास था अमर सिंग चमकीला का, पंजाब का सबसे कॉंट्रोवर्शियल गाया थी। जिसने महिलाओं पर गंदे गाने बनाए, भद्दे गाने बनाए, ऐसे गाने बनाए जो सब के सामने तो कोई नहीं सुनता था। लेकिन पीछे से सब सुनते थे। वो महिलाओं भी सुनती थी जिन पर वो गाने बनाए गए। ऐसा इस फिल्म में दिखाया गया है। नेटफिक्स पर फिल्म आई है अमर सिंग चमकीला, पंजाब के कॉंट्रोवर्शियल गायक अमर सिंग चमकीला की कहानी स्टार्डम होता क्या है, स्टार्डम बनता कैसे है, स्टार्स किस तरहें की परेशानियों को फेस करते हैं इस फिल्म में इस कहानी को बड़ी शिद्दत से दिखाया गया है अमर सिंग चमकीला एक जुराप की फैक्टरी में काम करने वाला मजदूर किस तरह से वो सूपरस्टार बन जाता है गंदे गाने गाने जी हाँ बार-बार इस फिल्म में इस्तिमाल किया गया है शब्द गंदे गाने उन गंदे गानों की वज़े से बार-बार लोग उसके पास आते हैं धमकी देते हैं कि तुम ये गाने नहीं गाओगे पैसे मांगते हैं लेकिन फिर जब चमकीला गाने के लिए स्टेज पर खड़ा होता है तो लोगों की डिमांड उन ही गानों की होती है अमर सिंग चमकीला की जिंदगी बड़ी कॉंट्रोवर्शियल रही दो शादियां की उन्होंने उनकी दूसरी पत्नी ही स्टेज पर उनकी जोड़ीदार भी बनी इस कहानी को दिलजीत दोसांज ने जिस तरह से जिया है मैं शब्द इस्तिमाल करना हूँ जिया है वो कमाल है लगा ही नहीं कि दिलजीत के अलावा चमकीला का किरदार कोई और निभा सकता था दिलजीत की मेहनत साफ नजर आती है यह दिलजीत का अब तक का बेस्ट परफॉर्मनस है दिलजीत को अब तक हमने ज्यादातर कॉमेडी रोल्स में दिखा है पंजाबी फिल्मों में ज्यादातर दिखा है लेकिन यहां दिलजीत दिखा देते हैं कि उनमें एक कमाल का अक्टर चिपा हुआ है जिसे शायद अब तक डिसकवर नहीं किया गया था और इम्तियाज अली ने उस अक्टर को डिसकवर कर लिया है परिनिती चोपडा ने दिलजीत का साथ बहू भी दिया है वो फिल्म में अच्छी लगी हैं उनका जो काम था वो उन्होंने शांदार तरीके से किया है इम्तियाज अली का डिरेक्शन ओन पॉइंट है यह फिल्म दिल को छूती है यह फिल्म जिस तरहें से अमर सिंग चम्कीला की कहानी को दिखाती है आप उस कहानी के साथ चलते हैं बड़े सिंपल तरीके से बड़े सोबर तरीके से ना कोई बड़े सेट्स ना कोई महंगे कॉस्ट्यूम ना कोई बहुत बड़े बड़े डायलॉग्स लेकिन तब भी ये फिल्म आपके दिल को छू जाती है A.R. रह्मान का म्यूजिक इस फिल्म की तीसरी सक्ट से बड़ी खासियत है कमाल का म्यूजिक और क्योंकि कहानी एक गायक की है तो म्यूजिक और इंपॉर्टन्ट हो जाता है इस फिल्म में हर थोड़ी देर बाद गाना आता है और हर गाना आपके दिल को छू जाता है मतलब इतना कमाल का म्यूजिक है कि आप दिवाने हो जाते है नेटफिक्स पे ये फिल्म आई है और जिस तरह की एक कहानी है और जिस तरह से ये दिखाई गई है जरूर देखनी चाहिए आपको बहुत मज़ा आएगा आप बहुत एंटर्टेन होंगे और स्टार्स के बारे में स्टार्डम के बारे में आपको बहुत कुछ पता चलेगा तो शायद आप नहीं जाएगे मेरी तरफ से इस फिल्म को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स